हेलो स्टूडेंट, आप सभी लोगों के अपने चैनल Rathore Education Point में बहुत बहुत स्वागत है। बायोमेट्रिक फॉर्म को कैसे भरना है, बहुत सारे स्टूडेंट गलती भी कर रहे हैं कि सारा भर दे रहे हैं। नहीं, सारा नहीं भरना है। आप लोगों को इसमें से क्या भरना है, क्या छोड़ना है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको रेडी कर लेना है, सारा कुछ बीसीसी बोर्ड ने बता दिया है। और बायोमेट्रिक फॉर्म को किस प्रकार से भरना है, बहुत सारे लोग गलती क्या कर रहे हैं कि डेट भी डाल दे रहे हैं, डेट नहीं डालना है। हम बताते हैं क्या भरना नहीं भरना है। मैं आपको लाइव प्रूफ भी बताने वाला हूं कि बायोमेट्रिक फॉर्म को कैसे भरा जाता है और कैसे भरना है आपको, ठीक है। और इसका प्रिंट आउट निकलवा लेना है। और सारा, बहुत सारे स्टूडेंट गलती क्या कर रहे हैं, सिर्फ एक निकलवा रहे हैं, ये वाला नहीं बाबू, नहीं मेरे प्यारे शेर शेरनी, सारा निकलवा लेना। एक देखो कितना पेज है सारा, दो देखिए यहाँ पे देखिएगा सारा निकलवाना है आपको, तीन और ये एक देखिएगा, चार और पांच, ये पांच पेज का है, ठीक है, ये पांच पेज का है। ये सारा आपको निकलवा लेना है। साइबर कैफे से जाके मैं इसका पीडीएफ का लिंक दे दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, या व्हाट्सएप पर भी आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा, कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कर लीजिएगा पीडीएफ को और इस पीडीएफ को साइबर कैफे से जाके निकलवा लेना है, ठीक है। बायोमेट्रिक फॉर्म को क्या सारे स्टूडेंट को भरना है, सारा कुछ मैं बताता हूं आपको, और फॉर्म कैसे भरना है सारा कुछ विस्तार से। चलिए सबसे पहले मैं बात कर लूं कि इस फॉर्म को सिर्फ वही स्टूडेंट भरेंगे जो काउंसलिंग करवाएंगे, मतलब कि जो जिनको लगता है कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। इसका जरूरत कब पड़ेगा, तो इसका जरूरत आपको एडमिशन के वक्त पड़ेगा, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा ना, तो इस इसे लेकर आपको जाना है। और वहां पर भी क्या इसकी जरूरत पड़ेगी सर, सारा कुछ बताएंगे, सिर्फ अंत तक वीडियो को देखिए, बायोमेट्रिक से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा। और अगर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। चलिए सबसे पहले मैं बता दूं आप सब लोगों को कि देखिए भाई, बायोमेट्रिक फॉर्म सिर्फ उनको भरना है जो काउंसलिंग करवाएंगे, समझिएगा, जो काउंसलिंग करवाएंगे, जिनको लगता है कि गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, तो आपको ये बायोमेट्रिक फॉर्म भर लेना है, ठीक है। अब बात करते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट गलती क्या कर रहे हैं कि पूरा भर दे रहे हैं या सिर्फ एक पेज निकाले, सर इनमें हो जाएगा। बहुत सारा स्टूडेंट वैसे नहीं करना है। कैसे भरना है आपको, ये पांच पेज है, ये पांचों पेज आपको निकालना है, दो प्रिंट आउट करवा लेना है। कितना करवाना है, दो प्रिंट आउट करवा लेना है। साइबर कैफे से जाके दो वो प्रिंट आउट निकलवा लेना है, मेरे पास एक ही है पांच पेज का, और पिन मरवा लेना, ठीक है, दो करवा लेना। और उसके बाद कैसे फॉर्म को भरना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं जांच पर्ची यहाँ पर लिखा हुआ है, पुराने वाले मत ले लेना, बहुत सारे स्टूडेंट दो हज़ार बाईस वाले, यहाँ पे सीधा लिखा हुआ है डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा डीसी इसी दो हज़ार तेईस, इसी फॉर्म को लेकर जाना है, पुराना नहीं होना चाहिए। ये आप डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। यहां पर देखिए ऊपर में लिखा हुआ है नाम, नाम आपको हिंदी में भी लिखना है, हिंदी में सबसे पहले देखिए हिंदी में, और फिर नीचे इंग्लिश में, नीचे अंग्रेजी में, अंग्रेजी में, ठीक है, अंग्रेजी में। देखिए मैं दिखा रहा हूं आपको लाइव प्रूफ, मैं भर के भी दिखाऊंगा, पहले बता देता हूं सारा कुछ। देखिए नाम यहाँ पे हिंदी में आपको लिख लेना है, फिर अंग्रेजी में लिखना है। और नाम देखिए बहुत सारे स्टूडेंट गलती क्या करते हैं, इसी में गलती करते हैं, फिर प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है आपको। आपका जो मैट्रिक इंटर में नाम है ना आधार कार्ड में, वही नाम एकदम अच्छे से लिख दीजिएगा इस फॉर्म में, या आपको भरना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है उम्मीदवार द्वारा स्वयं सुस्पष्ट लिपि में भरा जाएगा, सुस्पष्ट लिपि में भरा जाएगा, मतलब कि ये जो फॉर्म है ना क क वाला जो है, देखिए यहाँ पे क लिखल होगा, क क जो है ना ये पूरा स्टूडेंट के द्वारा भरा जाएगा, पूरा स्टूडेंट के द्वारा ही भरा जाएगा। जैसे आपको अपना नाम हिंदी में लिख देना है, फिर अंग्रेजी में लिख देना है, जो कि यहाँ पे है हिंदी में अंग्रेजी में। अब यहाँ पर सेकंड, ये फर्स्ट में हो गया, अब सेकंड में देखिए क के ही सेकंड में आपको बोला जाएगा डी सी ई सी दो हज़ार तेईस का क्रमांक, क्रमांक यानी रोल नंबर आपको भरना है, ठीक है। रोल नंबर आपका जो भी है, पॉलिटेक्निक है, पैरामेडिकल है, मैट्रिक्स है, कुछ भी है आपका, आपको अपना रोल नंबर डालना है। कहां पे, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डी सी ई सी दो हज़ार तेईस क्रमांक, क्रमांक यानी अपना रोल नंबर एडमिट कार्ड से या फिर रैंक कार्ड से देखकर भर दीजिएगा। अब यहाँ पर कोटि है, देखिए यहाँ पर कोटि यानी आपका जो भी कोटि है, जैसे किसी का बी सी कैटेगरी होगा, कोटि होगा, आपका कोटि हो सकता है ई बी सी, ई बी सी कोटि होगा, आपका कोटि हो सकता है एस सी हो, एस टी हो, डी क्यू हो, या हो सकता है आपका एस एम क्यू हो, सैनिक कोटा से आप आते हो, तो जो भी आपका कोटि है इसमें से आप भर लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर कोटि में। अब यहाँ पर देखिए आगे है मेघा क्रमांक, समझिएगा मेघा क्रमांक मेरिट लिस्ट होता है, मेघा क्रमांक अनारक्षित, अनारक्षित मतलब you are rank, यहाँ पर आपको you are rank भरना है, you are rank जो भी आपका you are rank है उसको भरना है अनारक्षित में, समझिएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूं, आप लोगों को दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे मेघा क्रमांक अनारक्षित you are rank भरना है, और यहाँ पर कोटि लिखा हुआ है, उसके बगल में कोटि लिखा हुआ है, यानी कि कोटि रैंक भरना है। आपको कैटेगरी से कितना रैंक है, अपना कैटेगरी रैंक भरना है, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत है तो बताइए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। यहां पर आपको रोल नंबर भरना है, यहाँ पे आपका जो भी कोटि है उसको लिख देना है, ठीक है। जो भी कोटि है, जैसे आपका बी सी कैटेगरी है तो यहाँ पे बी सी लिखेंगे, ई बी सी कोटि है तो ई बी सी लिखेंगे। और इसके बाद मेघा क्रमांक अनारक्षित यानी you are में कितना रैंक है आपका, तो you are में रैंक लिख देंगे। उसके बाद आपको कोटि में कितना रैंक है यानी आपके अपने कैटेगरी में कितना रैंक है उसको भी लिखेंगे। You are rank लिखना है, you are rank देखिए मैं बता दे रहा हूँ। और उसके बाद अपने कैटेगरी रैंक, कैटेगरी रैंक लिखना यानी कोटि रैंक, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कोटि में कितना रैंक है और अनारक्षित मतलब you are में कितना रैंक है उसको लिख देना। पिताजी का नाम यहाँ पर लिखना है, पिता का नाम के पिताजी का जो भी नाम है यहाँ पर पिताजी का नाम, यहाँ पे अस्थायी पता, देखिए अस्थायी पता में कुछ लोग गलती क्या कर, कर रहे हैं। देखिए अस्थायी पता आपको वही डालना है जहां पर आप अभी रह रहे हैं, आपका अस्थायी पता क्या है। अब ऐसा नहीं कि आप नानी ही तो कहिएगा नानी ही वाला डाल दे, ना ना ना, नानी ही वाला नहीं, जो आपका स्थायी पता है, जहां आप रह रहे हैं दो चार सालों से पांच सालों से, जो भी आपका स्थायी पता है उसको फिल करिएगा, ठीक है। अभी आप कहाँ है उससे मतलब नहीं, आप बंद, आप नेपाल रहिए चाहे झारखंड रहिए, जो आपका स्थायी पता है उसको भरिएगा। अस्थायी पता यहाँ पर अपना घर, घर का नाम, घर जो भी घर है, घर, पोस्ट ऑफिस, थाना जरूरी है, पिन कोड भी जरूरी है, पिन कोड सबसे अनिवार्य है। पिन कोड भी देखिए बहुत सारा जगह दिया हुआ है, पोस्ट, थाना, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, ये जरूरी है, ठीक है। बाकी अपना घर जो भी है वो घर दे दीजिएगा, कहाँ पे घर है आपका। यहाँ पे पांचवा नंबर पे, चौथा पर ये है, पांचवा नंबर पे देखते हैं। पांचवा नंबर पर आपका है विद्यालय महाविद्यालय का नाम जहां तत्काल अध्ययन कर रहे हैं या थे। अभी आप जैसे ग्रेजुएशन में हैं तो लिख दीजिएगा कि आप कहाँ पे अभी ग्रेजुएशन कर रहे हैं या ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो कहां से किए थे, जो लिखना है। देखिए यहाँ पे बता रहा है विद्यालय या महाविद्यालय का नाम लिखे जहां तत्काल में अध्ययन कर रहे हैं या कर रहे थे। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट अभी ट्वेल्थ पास आउट हुए होंगे तो आपने ट्वेल्थ कहां से पास आउट किया है उस कॉलेज का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है, महाविद्यालय का नाम। अब पहचान चिन्ह में कुछ लोग गलती क्या कर रहे हैं समझिएगा, इसी में बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर दे रहे हैं और बहुत सारे लोग यूट्यूब पे गलत जानकारी भी प्रोवाइड कर रहे हैं। देखिए मैं समझा रहा हूं, यहाँ पर साफा लिखा हुआ है पहचान चिन्ह। पहचान चिन्ह आपको जानते हैं क्या डालना है, वही डालना है जो आपने एप्लीकेशन जब किया था, पैरामेडिकल का जब फॉर्म भरा था, जिसमें आपको ग्रुप ए और ग्रुप बी करके दो फॉर्म में मिला होगा, मिला था ना। जब आपने जहां से भी पैरामेडिकल का फॉर्म भरा होगा साइबर कैफे से, तो आपका दो पेज निकाल के दिया होगा, एक पर होगा ए, एक पर होगा बी। तो उसमें देखिएगा कि आपने पहचान पहचान चिन्ह क्या दिया था। पहचान चिन्ह आपको वही देना है जो आपने फॉर्म भरते वक्त दिया था। जैसे आपने फॉर्म अप्लाई किया था, फॉर्म भरा था, उस वक्त आपने जो पहचान चिन्ह दिया था वही दीजिएगा। सर हमको पता नहीं चल रहा है क्या दिए थे। देखिए आप सब लोग फॉर्म अप्लाई किए होंगे तो फॉर्म तो आपके पास होगा ही, क्योंकि उसका भी अनिवार्य है, उसको भी लेकर जाना है। तो फॉर्म होगा ना, उसमें ए वाला फॉर्म ओपन करिए और उसमें देखिए कि आपने पहचान चिन्ह क्या दिया है, वहां से देखकर यहाँ पर आपको पहचान चिन्ह भर देना है। ये नहीं कि वहां पर दे देना नाक हमको कटल है, यहाँ पर देना गोड़ कटल है, तो हो जाएगा गड़बड़, दिक्कत नहीं होगा, थोड़ा परेशानी हो सकता है। बोलेगा कि पहचान चिन्ह आपका फॉर्म भरते वक्त कुछ था, अभी कुछ है, तो एकदम बढ़िया से फॉर्म भरो ना। जो आपने फॉर्म भरते वक्त पहचान दिया था, पहचान चिन्ह दिया था, जैसे फॉर्म भरते वक्त दिया था नाक पे कटा है, ए नोज ए कट, तो अभी भी आपको देना है नोज ए कट, ठीक है, मतलब कि नाक पे कटा है। इन की फॉर्म भरते वक्त दे देना नाक कटल है, और जब आप बायोमेट्रिक फॉर्म भरेंगे तो कहना माथा फटल है, ऐसे दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। सेम दीजिएगा, सेम होना चाहिए, जो आपने फॉर्म भरते वक्त दिया था वही पहचान चिन्ह आपको बायोमेट्रिक फॉर्म भरते वक्त देना है। चलिए अब आगे बात करते हैं, इसको मिटा देते हैं, फिर आगे बात करते हैं। सेवन नंबर, अभी देख लो इतना कॉल आ रहा है ना कि साइलेंट कर दिए मोबाइल, वीडियो बनाने का भी मौका नहीं दे रहा दे रहे आप लोग। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, आपको भी किसी भी प्रकार का कोई हेल्प चाहिए, दो नंबर है हम देंगे, पहले जुड़े रहिए, उस नंबर पे आप लोग कॉल व्हाट्सअप जो भी करना है कर सकते हैं, ठीक है। कुछ लोग तो एक बजे रात को भी हमको जगा देता है, बताओ। <laughs> चलो कोई बात नहीं है भाई, आपको आपके लिए तो इतना कर सकते हैं। चलिए सेवन नंबर देखिए, फिर कॉल आ गया। सेवन पाठ्यक्रम समूह, जो भी आपका पाठ्यक्रम है, जैसे कोई लड़का होगा जो पीई का फॉर्म दिया होगा पॉलिटेक्निक का, तो सबसे पहले पीई, तो यहां पर आपको लिखना है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या कर रहे हैं, टीचर बता रहे हैं यूट्यूब पर, इस पर टिक कर दो, टिक नहीं करना भाई। अगर टिक करना रहता तो इधर फिल इन the blanks क्यों देता बताइए। फिल इन the blanks इसलिए दिया है कि आपका जैसे देखिए जो खाली जगह है ना, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पाठ्यक्रम समूह पीई पीएमएम पीएम, जिसके लिए अभ्यर्थी को डीसीसी दो हजार तेईस के लिए पात्रता प्राप्त है। जैसे अगर आपने देखिए, जैसे वहां पर क्या लिखा हुआ है, पीई लिखा हुआ है, समझिएगा। उसके बाद आपका पीएमएम है, ठीक है, और उसके बाद पीएम है, ठीक है, ऐसे ही आपका है। और देखिए बाबू यहाँ पर फिल इन the blanks पात्रता प्राप्त है, तो इस जगह में आपको जैसे आपने पैरामेडिकल मैट्रिक्स का फॉर्म भरा है तो पैरामेडिकल मैट्रिक्स कर देंगे। अगर आपने पैरामेडिकल का भी भरा है, पैरामेडिकल मैट्रिक्स का भी भरा है, तो फिर पैरामेडिकल मैट्रिक्स और पैरामेडिकल दोनों कर देंगे, ठीक है। इसको इधर लिखिएगा, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, पर इसको इधर लिखिएगा, इसको इधर लिखिएगा। अब अगर आपने सिर्फ पॉलिटेक्निक का भरा है तो इसको मिटा दीजिए, सिर्फ आपको पीई कर देना है, ठीक है। पीई कहां पे करना है, यहां पर सेवन नंबर, ये सेवन नंबर है। फॉर्म देखिए आप लोग, सेवन नंबर में आपको ये भरना है, ठीक है। अब एट नंबर में क्या है बाबू, देखिए एट नंबर में मैं भर के भी आपको दिखा दूंगा, आपको टेंशन नहीं लेना, सारा कुछ मैं भर के भी एक बार बता दूंगा। यहाँ पर आपको फोन नंबर देना है, फोन नंबर तो किसी के पास नहीं होगा, अगर किसी के पास है तो दे दीजिएगा। फोन नंबर दूसरा होता है जीरो सिक्स वन टू करके होता है। फोन नंबर यदि हो तो कोई जरूरत नहीं है। मोबाइल नंबर सारे लोग दे दीजिएगा, यहाँ पर नाइन नंबर में है फोन नंबर है, एट नंबर में, नाइन नंबर में है मोबाइल नंबर, आप मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, ठीक है, अच्छा रहेगा। कोई दिक्कत होगा तो आपके पास कॉल भी किया जा सकता है। मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, ये जरूरी है, ये जरूरी है। बहुत सारे लोग जब आपका एडमिशन हो जाएगा ना, समझिएगा, बहुत सारे लोग छोड़ देते हैं। और हमेशा चालू वाला देना ही ना कि हमेशा चालू वाला देना, मतलब बाबू सोना से बतियाते हो ना, वही वाला देना, अब समझ गए होंगे आप लोग, ठीक है, वो वाला देना, कहीं को हमेशा चालू रहता है, तो वही वाला वही वाला नंबर दे देना, ताकि जब आपका एडमिशन हो जाए तो वहां से कॉल किया जाएगा कि आपका एडमिशन हो चुका है, आपका कॉलेज सात तारीख आठ तारीख से स्टार्ट होने वाला, आप आ जाइए बोड़ा बस्ती बांध के। तो एडमिशन जब आपका हो जाएगा किसी कॉलेज में, तो उसके बाद कॉलेज वाला आपको कॉल इसी नंबर पे करेगा, कॉलेज वाला कॉल ऐसे नंबर ले लिया जाता है, वहां पे नंबर फिर लेगा आपसे, पर वही नंबर देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बाकी आपकी मर्जी।
चलिए टेन नंबर में है बाबू ईमेल पता, ईमेल भी दे देना चाहिए आपको, कोई भी इंफॉर्मेशन होगा तो ईमेल आईडी पर दे देगा। अब लड़की लोग तो ज्यादा यूज नहीं करती है, है ना, पर ईमेल आईडी दे देना, कोई भी नोटिफिकेशन होता है कॉलेज के रिलेटेड कुछ भी तो आपको ईमेल आईडी पर भी सेंड कर दिया जाता है। ग्यारह है आधार संख्या, ये तो आधार कार्ड देना ही देना है, आधार संख्या अपना देना बाबू, आधार कार्ड यानी आधार संख्या, बस आपको इतना ही भरना है और कुछ नहीं भरना है। फिर से एक बार बता देंगे इसको, बस आपको इतना ही भरना है। अब यहाँ पर नीचे है दिनांक, देखिएगा नीचे है आपका दिनांक। और बहुत सारे लोग गलती क्या कर रहे हैं, दिनांक वो डाल दे रहे हैं। अरे गधा, दिनांक नहीं डालो, दिनांक कभी छोड़ दो, ठीक है। इसको कब डालेंगे, जब इस बायोमेट्रिक फॉर्म को आप जमा करेंगे। कब जमा होगा सर, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, समझिएगा, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जब आपको किसी कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, जब आपका कॉलेज अलॉट हो जाता है तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय इस बायोमेट्रिक फॉर्म को जमा करना होता है, ठीक है। तो आपको दिनांक नहीं डालना है, इसको छोड़ देना है। क्या करना है, छोड़ देना, वैसे ही छोड़ देना है। अब यहाँ पर साइन है, उम्मीदवार का हस्ताक्षर, आप चाहे तो साइन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर हम एडवाइस करेंगे कि साइन मत करिए, वहां पर खुद करवा लेंगे। और जिनको भरने में कोई समस्या आ रही है आप कॉल करिए, नंबर दे देंगे, हमसे बात करिए, कोई दिक्कत आती है तो। ऐसे बहुत आसान है, हिंदी में नाम, अंग्रेजी में नाम, डी सी सी क्रमांक, कोटि, जो भी आपका कोटि है, S C, S T, B C, E B C, जो भी कोटि है उसको लिखना है। यहाँ पर रोल नंबर लिखना है, यहाँ पे you are rank, यहाँ पर आपको कोटि रैंक लिखना है, कोटि रैंक लिखना है, कितना रैंक है आपका कोटि में, यानी कि आपके कैटेगरी में। यहाँ पिताजी का नाम, स्थायी पता, विद्यालय का नाम, जहां भी पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं, कर चुके थे, पहचान चिन्ह जो फॉर्म भरते वक्त दिए थे, जो भी आप कर रहे हैं, पीई, पैरामेडिकल मैट्रिक्स और पीएम, इसमें छेड़छाड़ मत करना। बहुत सारे लोग इसमें टिक लगा दे रहे हैं, इसमें टिक मत लगाना, फिल इन the blanks दिया उसमें करना। आगे है फोन नंबर देना बाबू आपको, जो भी आपका फोन नंबर है, फोन नंबर तो होगा नहीं, इसको छोड़ देना खाली। मोबाइल नंबर आपको देना जरूरी है, वही वाला देना जिससे बाबू सोना से बात करते हो। ईमेल पता भी दे देना है, ठीक है भाई। और यहाँ पर आधार संख्या भी आपको दे देना है, ठीक है, आधार संख्या भी आपको दे देना है, अपना आधार संख्या देना। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। इतना तो सारे लोग समझ गए कि फॉर्म कैसे भरना है, क्या इसमें और भी भरना है? नहीं भाई, और स्टूडेंट को सिर्फ इतना ही भरना है, और क्या भरना है बताते हैं, बने रहो। देखिए अब यहां पर बताया गया है साक्षात्कार समिति के उपयोग के लिए, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा तो आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपसे मांगा जाएगा। देखिए पहला है मैट्रिकुलेशन यानी मैट्रिक या समकक्ष परीक्षा का मूल प्रवेश पत्र, एडमिट कार्ड, अंक पत्र यानी मार्कशीट और औपबंधिक प्रमाण पत्र यानी मिग्रेशन भी चाहिए। टेंथ क्लास जैसे मिग्रेशन आपको तभी मिलेगा जब आप कॉलेज को छोड़ देते हैं, मिग्रेशन भी चाहिए। सब कॉलेज वाला नहीं मांगता है, पर सत्तर परसेंट कॉलेज वाला खोजता है मिग्रेशन, तो माइग्रेशन भी जरूरी है।
आगे है इंटरमीडिएट यानी मैट्रिक का इंटर, दोनों के एडमिट कार्ड, दोनों के मार्कशीट आपके पास होना चाहिए। और माइग्रेशन तो बता ही दिए। डी सी ई सी के मूल प्रवेश पत्र आवेदक प्रति, मतलब कि जब फॉर्म भरे थे, चलिए मैं इसको डिटेल्स में बता देता हूं आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा जब आपका वहां पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। चलिए मैं बता देता हूं अच्छे से एकदम, बस अंत तक वीडियो को देखिए, कोई भी डाउट नहीं रहेगा। इसके बाद आपको यूट्यूब पर कोई वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा, कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। हम बता दे रहे जैसे आप कर दीजिए। देखिए हम बता रहे हैं आपको, आराम से समझिएगा। देखिए भाई यहाँ पे आपको क्या चाहिए, टेंथ का और ट्वेल्थ का। देखिए ग्यारह डॉक्यूमेंट चाहिए, पहला टेंथ का और ट्वेल्थ का मार्कशीट और एडमिट कार्ड, मार्कशीट और एडमिट कार्ड, ठीक है, हो जाएगा। चलिए सेकंड नंबर में है इंटरमीडिएट, इसमें ही कर देते हैं, फर्स्ट और सेकंड दोनों हो गया है। चलिए थर्ड क्या है बाबू, थर्ड समझते हैं। थर्ड है बाबू, हाँ फॉर्म अप्लाई किए थे ना, फॉर्म अप्लाई जो ए वाला मिला था और एगो बी मिला होगा, फॉर्म अप्लाई किए थे तो आपको प्रिंट आउट निकाल के देता है कि नहीं साइबर कैफे वाला, वो वाला तो एकदम जरूरी है बाबू, इसको भी लेकर जाना है। चौथा बात करें तो चौथा यहाँ पर दिया हुआ है प्रवेश पत्र में चिपकाए गए फोटो की छह प्रति। हाँ हाँ हाँ, जो आपने फॉर्म भरते वक्त फोटो दिया था, मैं भी पहले भी बताया हूँ डी ओ पी फोटो, मैंने बताया कि नहीं डॉक्यूमेंट ये लगेगा, डेट ऑफ फोटो वाला, मतलब डेट ऑफ फोटो जो आपने स्टार्टिंग में फॉर्म भरते वक्त आपने जो फोटो दिया था ना, उसी वही फोटो आपको लेकर जाना है। छह फोटो लेकर जाना है, आठ फोटो ले लेना, ठीक है, आठ फोटो ले लेना, ऐसे छह बोल रहा है पर आठ ले लेना। चलिए ठीक है, और वही फोटो लेकर गए हैं जो चिपकाए थे। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है डी सी ई सी दो हज़ार तेईस के प्रवेश पत्र में चिपकाए गए फोटो की छह प्रति, जो आपने फॉर्म भरते वक्त जो फोटो चिपकाया था ना, उसी फोटो का छह प्रिंट आउट निकलवा लेना है, ठीक है, छह गो फोटो निकलवा लेना, छह गो बोल रहा है, आठ गो निकलवा लो, दो गो एक्स्ट्रा रहेगा, ठीक रहेगा। आगे बढ़ते हैं, पांचवा है बाबू आपको अस्थायी निवास अंचलाधिकारी यानी सी ओ के द्वारा, मतलब आपको जातीय आवासीय सारा कुछ बना लेना है और आय, जातीय आवासीय आय, समझिएगा, जातीय आवासीय ये दोनों आपके नाम से बनेगा। और कुछ गधा लोग मेरे प्यारे शेरनी, आय जो बनेगा ना, जो इनकम वाला बनेगा वो आपके पिताजी के नाम से बनेगा, ठीक है, पिताजी के नाम से आय बनाना, जो पिताजी के नाम से बनाना, नहीं ना कि पता चला कि तुम अपना नाम से बना लिया, फिर बोलेगा कहां से। <laughs> आय जातीय आवासीय, जातीय आवासीय और आय, आय आपके पिताजी के नाम से बन जाता है, ठीक है, आपको अपना नाम उसमें लिखना है, बन आय जो बनाइएगा वो पिताजी का बनेगा। जातीय आवासीय ये तीनों अपडेटेड रहेगा छह मंथ का तो ठीक है, ऐसे एक साल तक भी चल जाता है, अपडेटेड रहेगा तो बहुत अच्छा है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से जो भी आते हैं, जो कि जनरल कैटेगरी वाले होते हैं, जिनको देखिए सारा मैं बता दे रहा हूं कौन कौन सा आपको डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी मतलब कि बाबू जो जिनकी स्थिति थोड़ी सी खराब होती है ई डब्ल्यू एस में आते हैं, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोग। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको रेडी रखना है, ठीक है, सर्टिफिकेट वहां लेकर जाना है। ये सारे लोग लेकर नहीं जाएंगे जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से फॉर्म को अप्लाई किए है और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से उनको सीट अलॉट होगा, तो E W S category E W S certificate जरूरी है। आगे बढ़ते हैं, संस्थान जहां अंतिम बार पढ़ाई कर रहे हो के प्रधान मूल आचरण प्रमाण पत्र। वह संस्थान जहां आप अंतिम बार पढ़ाई कर रहे हो, जैसे हो सकता है कोई ग्रेजुएशन में पढ़ रहा है, हो सकता है कि कोई अभी इलेवेंथ में हो, हो सकता है कोई टेंथ में हो, हो सकता है कोई एम एस सी में हो। आप जिस भी क्लास में हैं, जहां आप जहां भी पढ़ाई कर रहे हैं, उसका आचरण प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, ठीक है, बना लीजिएगा। संस्थान जहां अंतिम बार पढ़ाई कर रहे हैं, प्रधान के मूल आचरण प्रमाण पत्र होना चाहिए, मूल पहचान पत्र आचरण प्रमाण पत्र बनवा लीजिए, अगर नहीं है तो जरूरी है। जैसे आप हो सकता है ग्रेजुएशन के पार्ट टू में पढ़ रहे हैं तो आपके पास आचरण प्रमाण पत्र होना चाहिए पार्ट टू। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो सैनिक कोटा से आरक्षित सीट पर दावा किए हैं, जो सैनिक कोटा एस एम क्यू से आए हैं, एस एम क्यू जो सैनिक कोटा से आते हैं उनके लिए भी सर्टिफिकेट जरूरी है जो दावा किए हैं। चलिए, सेवारत सेवानिवृत्त सैनिक कर्मचारी प्रमाण पत्र, ये सारे लोगों को नहीं चाहिए, ये सारे लोगों को नहीं चाहिए, ये सारे लोगों को नहीं चाहिए, ये उनको चाहिए जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हैं, उनको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट वहां लेकर जाना है। और ये एस एम क्यू जो आ, क्या बोलते हैं सैनिक कोटा से आते हैं उनके लिए है, बाकी सारे लोगों के लिए। डिस्चार्ज सर्टिफिकेट की फोटो प्रति अगर लागू हो वो जरूरी नहीं है, ठीक है, जो है मैं बता दे रहा हूं। अब आगे कुछ नहीं है बाबू, जो बताया गया है उसको सारे को आपको लेकर जाना है। देखो लाइन भी कट गया, अब इन्वर्टर पर हो गया, पर कोई दिक्कत नहीं, पंखा भी नहीं चालू किया, फैन ऐसे ही है, मजा आता है पढ़ाने में। चलिए ठीक है, तो इतना कुछ आपको डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो आपको हम कॉन्टेक्ट नंबर देते हैं जिसपे आप लोग कॉल कर सकते हैं, दो नंबर प्रोवाइड करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते बाबू, आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना है मैंने बता दिया। अभी तो बाकी है बाबू, अभी तो सिर्फ एक पेज का हुआ है, बाकी इसमें क्या भरना है हमें बताते हैं। चलिए, क्या आप ही को सारा कुछ भरना है हम बताते हैं। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट क्या गलती किए कि सारा भर दिए, सर ठीक है देख लीजिए व्हाट्सएप पर भेजे हैं। देखो भाई जितना बोला जाए उतना ही करिए, फालतू मत करिए, ठीक है। मैं थोड़ा लेट से वीडियो लाता हूं पर सबसे बेस्ट लाता हूं, ठीक है। थोड़ा लेट वीडियो आता है पर सबसे बेस्ट आता है। ये एक पेज का काम समाप्त। क्या डॉक्यूमेंट लगेगा बता दिया मैंने। फॉर्म, ये सिर्फ आपको इतना फॉर्म भरना है, ठीक है। ये ऊपर वाला आपको भरना है, सारे स्टूडेंट को भरना है। दो प्रिंट आउट निकलवा लेना है इसका, एक भरना है और एक फिल इन the blanks पूरा रहेगा, उसको लेकर जाना है। कहाँ जमा होगा बताते हैं, अभी जुड़े रहे।
आगे देखिए बाबू, जांच किए जाने वाले बिंदु क्या क्या जांच किए जाएंगे, तो ये सारा जो वहां पे जांच अधिकारी होते हैं उनके द्वारा जांच किया जाएगा। जांच क्या किया जाएगा मैं एक बार बता देता हूं जल्दी जल्दी में। जांच आपका ये किया जाएगा कि आपका मिनिमम उम्र पंद्रह वर्ष होना चाहिए, अधिकतम तीस वर्ष होना चाहिए अगर आपने पैरामेडिकल मैट्रिक्स का फॉर्म भरा है तो। और बात कर ले कि अगर आपने पॉलिटेक्निक का भर, फॉर्म भरा है तो कोई सीमा नहीं है, आप चालीसों साल में भर सकते हैं, पैंतालीसों साल में भर सकते हैं, पॉलिटेक्निक के लिए कोई सीमा निर्धारित नहीं है। अगर आपने पैरामेडिकल इंटर वाला भरा है तो इसके लिए आपका सत्रह वर्ष न्यूनतम, अधिकतम बत्तीस वर्ष है सीमा है। जबकि अगर आप जी एन एम करना चाहते हैं तो उसके लिए सत्रह वर्ष और अधिकतम पैंतीस वर्ष आपका आयु होना चाहिए, अधिकतम पैंतीस वर्ष और बहुत है। चलिए ठीक है, ए एन एम के लिए सत्रह वर्ष मिनिमम होना चाहिए, पैंतीस वर्ष अधिकतम होना चाहिए। ये सब आपका वहां पर आयु सीमा की योग्यता। सबसे पहले आपका वहां पर जांच किया जाएगा आपकी आयु, किनका आयु क्या हो रहा है। सेकंड स्टेप में जांच किया जाता है शैक्षणिक योग्यता, ठीक है, आप डिटेल्स में नहीं बताएंगे, ये सारा कुछ आपको वहां पर जांच किया जाएगा। जो आप सर्टिफिकेट लेकर जाएंगे ना तो वहां पर जो जांच अधिकारी होते हैं वो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होता है तो सबसे पहले आपका आयु जांच किया जाता है। उसके बाद सेकंड स्टेप में आपका शैक्षणिक योग्यता, आपने कहां से पढ़ा, कितना मार्क्स आया, अगर आपने जैसे आपने सी बी एस ई से पढ़ा, बी सी बी से पढ़ा, अगर आपने जी एन एम कोर्स सुना है तो उसके लिए आपका बायोलॉजी है या नहीं है, सारा कुछ वहां पर देखा जाता है, ठीक है। तो यही कुछ जांच किया जाता है और सारा कुछ आपको ये जांच अधिकारी करेंगे। इसमें बहुत आपको छेड़छाड़ नहीं करना है, बहुत सारे इसमें जो है ना बाबू ये जांच अधिकारी करेंगे, आपको इसमें कुछ नहीं करना है। ये सब आप अपने भी पढ़ लेंगे, इसलिए ज्यादा बड़ा वीडियो ना बने इसलिए मैं ज्यादा कुछ। शैक्षणिक योग्यता जांचा जाता है कि आप कब पास किए, गणित विषय से पास है कि नहीं है, सारा कुछ देखा जाता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और तीसरा है जी एन एम पाठ्यक्रम। अगर आप जी एन एम सिर्फ महिला लोग कर सकते हैं, अब समझ में आया कि लड़का जी एन एम जो कि सिर्फ लड़की कर सकती है और वह लड़की कर सकती है जिनका, समझिएगा सुनिएगा, चालीस समझिएगा, सबसे पहले G N M nursing intermediate science समकक्ष परीक्षा में आप साइंस के स्टूडेंट होना चाहिए अगर आप जी एन एम करना चाहते हैं तो, ठीक। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि कम से कम केमिस्ट्री, फिजिक्स और क्या है बाबू, हाँ हाँ जीव विज्ञान, बायोलॉजी में कम से कम आपका चालीस परसेंट अंक होना चाहिए। ये सारा कुछ जांच किया जाएगा, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, इसमें आपको फिल इन the blank छोड़ देना है, कुछ भी भरना नहीं है, खाली रहेगा, फिल इन the blanks रहेगा। ये सारा जांच आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय किया जाएगा। जब आपका कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ये सारा कुछ जांच किया जाता है कि इस स्टूडेंट का सही है या नहीं है। ये साइंस का स्टूडेंट है, इसका केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी में चालीस परसेंट अंक होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखा जाता है कि अगर अनुसूचित जाति है, जनजाति है तो पांच परसेंट का छूट भी दिया जाता है, पांच परसेंट का छूट भी दिया जाएगा इस सी एस टी वाले को। आगे बढ़े तो जी एन एम ग्रेड A का नौकरी है और इसके लिए इंटरमीडिएट वोकेशनल नर्सिंग कोर्स में नर्सिंग काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा मान्यता प्राप्त है, बहुत अच्छी बात है। किसी संस्थान में चालीस परसेंट प्राप्त अंकों के साथ उत्तीर्ण प्राप्त है कि नहीं, ये सारा चेक किया जाएगा।
और इसमें क्या चेक किया जाएगा, यही सब सारा चेक किया जाता है, बायोलॉजी का स्टूडेंट है यानी इंग्लिश में पास होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एन एम में क्या चेक किया जाता है, इसी प्रकार से एन एम का है। देखिए एन एम वालों के लिए, डेंटल वालों के लिए सारा कुछ आप लोग ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये सारा कुछ आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसको निकलवा के आप लोग पढ़ लीजिएगा कि क्या क्या जांच वहां पर किया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। अगला पेज पलटते हैं, इसमें अब उम्मीदवार की कोटि जांच की जाती है कि उम्मीदवार कौन से कोटि से आता है, ये सारा कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय किया जाता है। आगे बढ़े तो स्वास्थ्य परीक्षण किया जाएगा, यानी वहां पर आपका मेडिकल भी किया जाएगा। मेडिकल उनका किया जाएगा जो डी क्यू कोटा से आते हैं, उनका तो जरूरी किया जाएगा, बाकी सारे लोगों का भी होता है, वैसे नहीं होता है। चलिए आरक्षण कोटि का नाम, ये सारा कुछ आपको वही भरना है। जांच अधिकारी का हस्ताक्षर होगा, जो आपका जांच करेगा वहां पे, जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगा, तो यहाँ पर जांच अधिकारी का हस्ताक्षर होगा। आरक्षण कोटि का नाम, संस्थान का नाम, शाखा का नाम, ये सब आपको नहीं भरना है, ये सारा कुछ आपके जांच अधिकारी जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेंगे, जांच करेंगे, वो भरेंगे। अब अंतिम है बाबू पांचवा पेज पर बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, सब लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको डेट ये भी आपको नहीं करना है। बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट जो कि ये कौन करेंगे बाबू, जो आपके जांच अधिकारी होंगे, इसमें भी आपको कुछ भरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सिर्फ आपको आगे जो ये है ना उम्मीदवार द्वारा भरना है, सिर्फ इसको भरना है और कुछ आपको भरने की जरूरत नहीं है। हम देखिए कि कुछ स्टूडेंट गलती क्या कर दिया, इसको भी भर दिया है, अगर इसको भर दिए हैं तो फिर वो गया काम से, ठीक है, कोई फायदा नहीं है। सिर्फ आपको ये वाला भरना है, क वाला भरना है, ठीक है। जो क है ना, क क वाला में ग्यारह वो है, ग्यारह संख्या है, वो टोटल आपको भरना है। उसके बाद आपको इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है, इसको आप घर पर लाके अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से इस बायोमेट्रिक फॉर्म को समझ गए होंगे। कुछ और बातें हैं जो मैं बताना चाहूंगा। अब सवाल है कि सर बायोमेट्रिक फॉर्म का प्रिंट आउट कितना लेना है, दो ले लेना है आपको, एक में भर लेना है और एक में छोड़ देना है, डेट नहीं डालना है। ध्यान दीजिएगा जो हम बता रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, लाइन आ रहा है जा रहा है। चलिए डेट आपको नहीं डालना है, डेट वहीं पर डाला जाएगा। साइन आपको नहीं करना है, सिग्नेचर यानी साइन नहीं करना है, साइन आपको वहीं पे करवाया जाएगा। अगर आपको इच्छा है, बहुत ख्वाहिश है, साइन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, वहां पर फिर साइन करवाया जाएगा। तो डेट और साइन आपको नहीं करना है। ये आपको कब करना है, जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो भी आपका अधिकारी करेगा तब करना है, ठीक है। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो वहां पर गार्ड भी रहेगा, तो आप पूछिएगा कि अब तो मेरा हो जाएगा, तो वहां पर अपना डेट और साइन कर लेना, आप ही को करना है, वो थोड़ी आपका साइन थोड़ी ना वो करेगा, आपको जिस दिन वहां पर बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उस दिन आपको साइन और डेट डाल देना है, ठीक है। अभी से डेट डालना नहीं है, खाली छोड़ देना। अब बात करते हैं कि बायोमेट्रिक फॉर्म क्या सारे स्टूडेंट को भरना है? सारे को नहीं भरना है भाई, उन्हीं को भरना है जो काउंसलिंग करवाए हैं, ठीक है। काउंसलिंग करवाए हैं तो हो सकता है कि आपको कहीं कॉलेज अलॉट होगा। अब जब कॉलेज अलॉट होगा तो आपको ये बायोमेट्रिक फॉर्म चाहिए। बायोमेट्रिक फॉर्म का दो प्रिंट आउट निकलवा के साइबर कैफे से सारे लोग सारे लोग रख लेंगे और एक बायोमेट्रिक फॉर्म को भर भी लेंगे और एक को फिल इन the blanks यानी खाली छोड़ देंगे, ठीक। इतना सारे लोग समझ गए होंगे। अब बात करें कि जो लोग काउंसलिंग करवाएंगे सिर्फ वही बायोमेट्रिक फॉर्म को भरिएगा, फालतू लोगों को भरने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं बाबू कि इस बायोमेट्रिक फॉर्म को कहां से डाउनलोड करें। लिंक में डिस्क्रिप्शन में आपको इस पीडीएफ का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए और साइबर कैफे से जाके उनके व्हाट्सएप नंबर पर भेज के बायोमेट्रिक फॉर्म दो प्रिंट आउट निकलवा के घर पे लेके चले आइए, ठीक। मैंने सारी जानकारी आपको दे दी है, मैं उम्मीद करता हूं आपका सारा डाउट क्लियर होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट को लेकर कोई परेशानी है कॉल कर सकते हैं। हमारा दो नंबर है, दोनों नंबर आपको प्रोवाइड करते हैं। और अगर आप हमारे द्वारा काउंसलिंग करवाते हैं तो सबसे पहले आपका रैंक कार्ड चेक होगा और रैंक कार्ड चेक करवा लीजिए सारे लोग जो लोग चेक नहीं करवाए। रैंक कार्ड इस नंबर पे चेक होता है पंचानवे सत्तर चौसठ पच्चीस बारह, ठीक है। इस नंबर पे आपको व्हाट्सअप करना है। क्या करना है बाबू? व्हाट्सअप करना है और अपना रैंक कार्ड भेज देना, आपका रैंक कार्ड चेक हो जाएगा, ठीक। इस पर आपको व्हाट्सअप कर लेना है। दो नंबर है कॉल के लिए, कॉल के लिए आपको दो नंबर दिया जाता है पंचानवे सत्तर चौसठ पच्चीस बारह, ठीक। एक और नंबर है सतासी संतावन छियालीस तिहत्तर बत्तीस, ठीक। ये दो नंबर है, इस दोनों नंबर पे आप लोग कॉल कर सकते हैं। एक नंबर, दो नंबर। व्हाट्सएप की सुविधा सिर्फ इसी नंबर पे अवेलेबल है, याद रखिएगा। बहुत सारे लोग इस पर व्हाट्सएप करते, कोई रिप्लाई नहीं मिलेगा भाई। व्हाट्सएप की सुविधा सिर्फ इसी नंबर पे अवेलेबल है, ठीक है, अवेलेबल है। इस पे व्हाट्सएप ना करिए, इस पर व्हाट्सएप ना करें, इस पर कॉल करिए। दो नंबर है कॉल के लिए, क्योंकि स्टूडेंट की संख्या ज्यादा है इसलिए इस नंबर पे इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं सतासी संतावन छियालीस तिहत्तर बत्तीस, पंचानवे सत्तर चौसठ पच्चीस बारह। ये तो ऑफिशियल है, सारे लोगों को पास होगा। और ये इस पर आपको व्हाट्सअप करके अपना रैंक कार्ड भेज देना और चेक करवा लेना। और अगर आप हमसे काउंसलिंग करवाते तो सौ परसेंट हम गारंटी लेते कि आपको कॉलेज हम दिला देंगे। बात रही प्राइवेट सरकारी का तो पूछ लीजिएगा, कॉलेज तो मिलना ही मिलना है अगर आप हमसे काउंसलिंग करवाते हैं तो। और इस वर्ष जो पैरामेडिकल का टॉपर है सोनाक्षी प्रिया, रैंक वन पूरे बिहार में जो लाए, हमारे स्टूडेंट रहे और हमसे ही पढ़े थे और पूरे बिहार में उनका रैंक वन है। बहुत सारे स्टूडेंट इस वर्ष टॉपर भी बने और नया बैच भी बहुत जल्द लॉन्च होगा दो हजार चौबीस का, तो आप लोग जुड़ जाइएगा। और बहुत सारे लोग जो डेमो देखे, पहले पढ़े, उनको पता है कि कितना धमाका होता है यहाँ पर जब क्लास शुरू होता है तो, है ना भाई। चलिए तो आज के लिए इतना ही, अपना ध्यान रखिए, ख्याल रखिए और हाँ व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ जाइएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले काउंसलिंग का मिलता रहे। आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलेंगे बहुत जल्द आप लोगों से फिर, बाय।